Hello student, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं About elimination method. अभी तक हमने क्या किया है, अभी तक हमने पढ़ा है graphical method and substitution method. Next अब आपके पास आता है elimination method. तो elimination method को सॉल्व करने के लिए फॉर एग्जांपल आपके पास दो इक्वेशन दी हुई हैं। मान लीजिए आपके पास ये दो इक्वेशन है, आपको सॉल्व करना है यूजिंग elimination method. तो अभी तक अगर हमें ग्राफिकल मेथड यूज़ करना होता तो हम टेबल बनाते और ग्राफ बनाते और सॉल्व करते। सब्स्टिट्यूशन करना होता तो हमें पता है कि क्या करते हैं, हम एक से वैल्यू लेते हैं दूसरे में पुट करते हैं, इस तरह से हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं। तो एलिमिनेशन के लिए क्या होता है, तो मैं जैसे मैंने सब्स्टिट्यूशन के लिए स्टेप वाइज किया है वैसे ही मैं एलिमिनेशन के लिए स्टेप वाइज क्वेश्चन लिखूंगी और उसको सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप है, फर्स्ट स्टेप है make coefficients of any one variable equal. मतलब कि किसी भी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट्स को हमने इक्वल बनाना है। कैसे, यहाँ पर वेरिएबल क्या है, या तो x है या y है। सेम इसी क्वेश्चन में भी या x है या फिर y है। इसके कॉफिशिएंट्स क्या है, फर्स्ट इक्वेशन में x का कॉफिशिएंट है टू, y का कॉफिशिएंट है वन। सेकेंड इक्वेशन में x का कॉफिशिएंट है थ्री और y का कॉफिशिएंट है टू। तो किसी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट्स को हमने इक्वल करना है। तो मैं यहाँ पर मान लेती हूँ, पहले मैं x के कॉफिशिएंट्स को इक्वल करूँगी। कैसे, अब यहाँ पर x का कॉफिशिएंट है टू, यहाँ x का कॉफिशिएंट है थ्री, तो मैं क्या करूँगी, इस पूरी इक्वेशन को इसके कॉफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई और इस पूरी इक्वेशन को इसके कॉफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई। ऐसा करने से क्या होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स हो जाएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स एक्स। तो हो गया आपके पास किसी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट को इक्वल करना है तो एक हो गई इक्वल। तो मैं यहाँ पर जब भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो मैं यहाँ लिख देती हूँ, ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा six x plus three Y and fifteen. Similarly two को इस पूरे से मल्टीप्लाई करेंगे तो six x plus four y is equals to sixteen. तो ये हो गया आपका स्टेप फर्स्ट। अब स्टेप सेकंड क्या है, change the sign, change the signs. कैसे, इस तरह से इसको लिखेंगे हम। साइन कैसे चेंज करेंगे, यहाँ प्लस है तो माइनस, प्लस है माइनस, प्लस है तो माइनस। अब ऐसा हम कर क्यों रहे हैं, कर रहे हैं बिकॉज हमने क्या करना है, एलिमिनेट करना है। एलिमिनेट का मतलब क्या होता है, किसी एक चीज़ को हमने वहाँ से रिमूव करना है। अब पहला हमने क्यों ऐसा किया, so that six x six x आ जाए, और दूसरा क्यों कर रहे हैं साइन, ताकि अगर मैं इसको चेंज कर देती हूँ, साइन चेंज कर देती हूँ, तो six x minus six x क्या हो जाएगा, कैंसिल, एलिमिनेट हो गया, रिमूव हो गया। तो यहीं से आपका इस नाम का मेथड जस्टिफाई होता है, दैट इज़ elimination method, कि हम क्या करते हैं, किसी एक वेरिएबल को पहले एलिमिनेट कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। क्यों? सो दैट मेरे पास दूसरे की वैल्यू आ जाए। जैसे कि अब क्या आएगा, three y minus four y is minus y, fifteen minus sixteen minus one, तो वाई की वैल्यू आ गई वन। अब y की वैल्यू आने के बाद क्या करेंगे, स्टेप थर्ड क्या हो जाएगा, जो सब्सटीट्यूशन में था बिल्कुल सेम, कि दोनों में से किसी एक में वैल्यू हम पुट कर सकते हैं। तो step third, put the value of y in equation, या तो फर्स्ट या सेकंड में, फर्स्ट में पुट कर रही हूँ। तो स्टेप थर्ड है put the value of y in equation first. तो फर्स्ट इक्वेशन है आपके पास two x plus y equals to five, यही इक्वेशन थी आपके पास, इसके अंदर y की वैल्यू पुट कर दो, x आ गया आपके पास टू। ऑल्सो अब वेरीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, वही एक इक्वेशन लेते हैं और उसके अंदर दोनों की वैल्यू पुट कर देते हैं। जैसे टू की वैल्यू और y की, x की वैल्यू टू थी, y की वैल्यू वन थी। Left hand side is equal to right hand side, that means मेरे पास x की और y की वैल्यू बिल्कुल करेक्ट आई है। तो ये था आपके पास elimination method करने का, आ, कैसे हम उसको elimination method कर सकते हैं। तो स्टेप फर्स्ट क्या है कि किसी एक के वेरिएबल को, उसके कॉफिशिएंट को हमने इक्वल बनाना है, कैसे, एक दूसरे से मल्टीप्लाई। और दूसरी बात क्या करनी है, हमने साइन चेंज कर देने हैं। साइन चेंज करते ही एक एलिमिनेट हो जाएगा, वहीं से आपका मेथड जस्टिफाई हो गया, तो एक की वैल्यू आ जाती है। तो ये तो था आपके पास केस फर्स्ट, जिसमें मैंने x को एलिमिनेट किया। तो कोई ऐसे क्वेश्चन भी हो सकते हैं जिसमें फर्स्ट केस था जिसमें मैंने x के कॉफिशिएंट्स को इक्वल किया था। अब कोई ऐसा भी केस हो सकता है किसी में मेरे को y के कॉफिशिएंट्स को इक्वल करना पड़े, तो उस टाइप के क्वेश्चंस को देखते हैं। तो अब जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास ये इक्वेशन है, फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन है मेरे पास और मुझे इसको सॉल्व करना है यूजिंग elimination method. तो अब ध्यान से देखिए यहाँ पर, तो फर्स्ट स्टेप क्या था कि किसी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट को हमने इक्वल करना होता था। तो फर्स्ट में हमने क्या किया था, x के कॉफिशिएंट को इक्वल किया था। तो अब यहाँ पर एक चीज़ देखो कि y के कोफिशिएंट ऑलरेडी इक्वल है, दोनों थ्री थ्री हैं, तो मेरे को यहाँ पर फर्स्ट स्टेप करने की नीड ही नहीं है, क्योंकि उसमें फर्स्ट स्टेप में क्या था, फर्स्ट स्टेप में था make the coefficients of any one variable equal, किसी भी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट को इक्वल करो। यहाँ पर तो y के भी अलग थे, x के भी अलग थे, तो इसलिए मैंने x के कॉफिशिएंट को क्या कर दिया, इक्वल कर दिया। बट इस केस में आप देख सकते होगे कि दोनों तरफ आपकी y के जो कॉफिशिएंट्स हैं ऑलरेडी इक्वल हैं। तो मुझे स्टार्ट कहाँ से करना है, सीधा सेकेंड स्टेप से स्टार्ट करना है। फर्स्ट स्टेप मेरा स्किप हो गया।
सेकेंड स्टेप क्या है, चेंज द साइन। साइन आपको क्या करने हैं, चेंज करने हैं। क्यों करने हैं, ताकि एक एलिमिनेट हो जाए। तो कैसे, यहाँ प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस। अब यहाँ पर देखिए minus three y plus three y eliminate हो गया, जस्टिफाई हो गया आपका elimination method. X minus three x is minus two x, seven minus fifteen is minus eight. तो यहाँ से आपके पास डायरेक्ट वैल्यू आ गई x की। तो जैसे ही x की वैल्यू आ गई, थर्ड स्टेप क्या होता है आपके पास, जिसकी एक की वैल्यू आ गई, नेक्स्ट की वैल्यू के लिए हम दोनों में से किसी एक इक्वेशन में वैल्यू पुट कर सकते हैं। Now put the value of x in equation first. ये है आपके पास फर्स्ट इक्वेशन, x फोर है, y आ गया माइनस वन। तो वेरीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, x और y की वैल्यू पुट करते हैं। तो x था आपके पास फोर और y आया है माइनस वन, तो minus one into minus three is plus three, four plus three is seven. That means आपकी दोनों वैल्यू बिल्कुल करेक्ट है। आप खुद वेरीफाई करके चेक कर सकते हैं। ये तो हो गया आपके पास केस टू, जिसके अंदर आपको नीड ही नहीं पड़ी y को, y के कोफिशिएंट्स को इक्वल करने की, क्योंकि वो ऑलरेडी इक्वल थे। अब केस थर्ड ऐसा आ जाता है, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल इस टाइप का आपके पास क्वेश्चन आ गया। तो आप यहाँ पर देख सकते होगे कि मेरा फर्स्ट स्टेप क्या होता है कि किसी एक वेरिएबल के कॉफिशिएंट को मुझे इक्वल करना है। तो मोस्ट प्रोबेबली हम क्या करते हैं, एक्स के कॉफिशिएंट्स को हम इक्वल करते हैं। तो मैं पूरी इक्वेशन को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करूँगी, पूरी इक्वेशन को इससे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करूँगी। बट यहाँ पर आप एक चीज़ देख सकते होगे, अगर मैं इस पूरी इक्वेशन को सिक्सटीन से करती हूँ तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई सिक्सटीन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बनेगा और बहुत ही बड़ा बन जाएगा। जबकि अगर मैं यहाँ पर y के कॉफिशिएंट्स को इक्वल कर दूँ तो क्या होगा, बहुत इजी कैलकुलेशन हो जाएगी। तो इस केस में, इस टाइप के क्वेश्चंस में हम क्या करेंगे, y के कॉफिशिएंट्स को हम इक्वल कर देंगे। तो इस पूरी इक्वेशन को मैं इसके कॉफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई करूंगी और इस पूरी इक्वेशन को मैं y के, यानी कि यहाँ पे वन है तो वन से मल्टीप्लाई करूंगी। तो अब क्या आ जाएगा आपके पास, twenty four x plus two y is equal to sixty. ये बाकी इक्वेशन वन से मल्टीप्लाई करनी है तो ये ऐसे आ जाएगा। तो अब आपके पास बहुत इजी हो जाएगा इसको कैलकुलेट करना। ये तो फर्स्ट स्टेप हो गया आपके पास। और सेकंड स्टेप में क्या करते थे हम, साइन चेंज करते थे। Sign change, two y minus two y eliminate हो गया है आपके पास। Twenty four x minus sixteen x, this is eight x. इसमें से इसको माइनस करेंगे माइनस ट्वेंटी।
तो x की वैल्यू आ गई आपके पास minus five by two. Similarly अब थर्ड स्टेप क्या होगा, put the value of x in any equation, या तो फर्स्ट में या सेकंड में। तो किसी भी एक में वैल्यू पुट करके आप y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। तो एक बार आप ट्राई करेंगे y की वैल्यू निकालना। तो अब हम एलिमिनेशन का केस करते हैं फोर्थ। उसके लिए मान लो आपके पास टू इक्वेशंस दी हुई हैं। एक इक्वेशन है आपके पास x minus y equals to minus two, एक है आपके पास two x plus y equals to one. अब यहाँ क्या करना है आपको, वही हम फर्स्ट फिर से देखेंगे फर्स्ट स्टेप कि हमें दोनों वेरिएबल में से किसी एक के कॉफिशिएंट को इक्वल करना होता है। तो अब यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ y का कॉफिशिएंट है वन, यहाँ y का कॉफिशिएंट है वन, दैट मीन्स वेरिएबल तो क्या है आपका बिल्कुल सेम है। ऑल्सो फिर हम क्या करते हैं, साइन चेंज करते हैं। साइन चेंज क्यों करते हैं हम, साइन चेंज क्यों करते हैं, ये हमारा मेन क्वेश्चन आता है कि साइन चेंज होता है क्यों, सो दैट कोई एक एलिमिनेट हो जाए, एलिमिनेट हो जाए कोई भी, या तो x हो जाए या फिर y हो जाए। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें, अगर मैं बिना साइन चेंज किए क्या हो जाए, इन दोनों को अगर मैं ऐड कर देती हूँ तो क्या होगा, कैंसिल, क्योंकि यहाँ पे माइनस वाई है, यहाँ पर क्या है प्लस वाई। तो यहाँ से आपके पास आपको ना फर्स्ट स्टेप करने की नीड पड़ी, ना ही आपको सेकंड स्टेप करने की नीड पड़ी, बिकॉज फर्स्ट स्टेप में वेरिएबल इक्वल थे, सॉरी फर्स्ट स्टेप में आप लोगों के कॉफिशिएंट्स इक्वल थे, सेकंड स्टेप के लिए जो हमारा मेन एम होता है कि एलिमिनेट हो जाए वो ऑलरेडी एलिमिनेट हो रहा है। तो यहाँ पे मैं सीधा इसको डायरेक्ट कैंसिल, यानी कि मैंने सिर्फ ऐड किया है दो इक्वेशंस को। तो अब जब हम ऐड कर रहे हैं x plus two x is three x और ये हो जाएगा माइनस वन, x की वैल्यू आ गई माइनस वन बाई थ्री। और बस यही स्टेप था और लास्ट स्टेप बिल्कुल सबका सेम होता है कि now put the value of x इधर इन इक्वेशन फर्स्ट और इन सेकेंड। और मैं पुट कर रही हूँ फर्स्ट में, फर्स्ट में पुट करते हैं तो x minus y equals to minus two, y की वैल्यू आ गई five by three. Also verify करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों की वैल्यू किसी एक इक्वेशन में पुट करते हैं और चेक करते हैं left hand side is equal to right hand side है या नहीं है। तो ये थे आपके फोर केसेस एलिमिनेशन के कि किस तरह की आपके पास इक्वेशन आएगी तो आपने क्या करना है। बिल्कुल सेम स्टेप्स रहते हैं, बस हम ये देखते हैं कि कौन सा स्टेप आपका स्किप हो सकता है। So that's all for this video, और हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे ही इनके एग्जाम्पल्स और एक्सरसाइज करेंगे 3.4। Thank you.